तौर्ची को inाव orazली कॉम् SHT thank you जुब ह्सें कीई आज बनाते हैं एम इन आज बनाते है हम चॉकलेट बॉल्ल्स बनाने के लिए पहलि हम चॉकलेट स्पांज बनाइगे चॉकलेट स्पांज बनाने के लिए हम् 내 चाहिए दो अंडे 80 g ग्राम्स ओफ नॉर्मल शुगर, 50 g ग्राम्स ओफ मैदा, 1.5 टी स्पून वैनिला एसेंस, 2 टेबल स्पून ओफ कोको पाउडर, 1.5 टी स्पून ओफ बेकिंग पाउडर, मैदा, कोको पाउडर और बेकिंग पाउडर को हम 3 बार अच्छे से छान लेंगे, ताकि तीनों च एसेंस और शुगर को हम एक साथ बीट करेंगे, अंडो को रिबिन कंसिस्टेंची आने तक बीट कर लिया है, अब हम मैदा फोल करेंगे, मैदा, बेकिंग पाउडर और कोको पाउडर, थोड़ा-थोड़ा करके आट करेंगे, एक साथ आट नहीं करेंगे, केक टिन को बटर से मैंने अच्छे से ग्रीज किया है, केक का बैटर ट्रांसफर करेंगे, करेंगे, मैंने रखते आए, प्री हीट करने के लिए मैंने रखते आए, प्री हीटिद ओवन में बाटर ट्रांसफर करेंगे, पर कंवेंशन मोड पर 15 मिनिट के लिए बेग करेंगे, चोकलेट स्पॉंज रेडि है हमारा, एक टूथपिक इंसर्ट करके देखेंगे, अगर टूथपिक क्लीन आती है, तो आपका स्पॉंज रेडि है, चोकलेट सॉस बनाने के लिए हमें चाहिए, 100 ग्राम्स अमूल फ्रेश क्रीम, 200 ग्राम्स अफ डाक कंपाउंड डाक चोकलेट, 1 टी स्पॉन पाटर, चोकलेट सॉस बनाने के लिए पैन में हम दालेंगे, चॉप्त कीवी चोकलेट, फ्रेश क्रीम, अमूल बाटर, पैन को हम स्लो गैस पे रख देंगे ताके चोकलेट मेल्थ हो जाए, चोकलेट मेल्थ हो चुकी है, क्रीम रिए चोकले सॉस, क्रीम घटेंगे चुकलेस, क्रीम राटरी में तेम प्लेटूर जेफ लिए विए बव्ता हुश्छण, क्रम्बल किये हुए चॉकलेट स्पंज में थोड़ी चॉकलेट सॉस आड़ करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद छोटे बॉल्स बनाएंगे चॉकलेट बॉल्स को चॉकलेट सॉस से कोट करेंगे कुछ सेकेंड्स के लिए फोक पे रहनी देंगे ताके एकसे चॉकलेट ड्रिप हो जाए उसके बाद पटर पेपर या एक प्लेट में रख देंगे और फ्रिज में रखेंगे ताके सेट हो जाए तैयार है चॉकलेट बॉल्स चॉकलेट बॉल्स को मैंने एडिबल, सिल्वर बॉल्स और ड्राइ चेरी से रेकॉरेट किया है अगर आपको मेरे रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करिए अपने फैमिली एंद फ्रेंज के साथ शेर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए तैंक यू